तो प्रॉब्लम यहाँ पे जो है वो दी गई है, आप सभी जो है वो देख सकते हो। जो स्टेज डिस्चार्ज का जो ये है आपको सभी को कर्व ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे जो है वो कोफिशिएंट ऑफ रिग्रेशन मैं अभी मैं नहीं निकाल रहा हूँ, मैं जो हूँ वो बस कर्व प्लॉट कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे जो कर्व प्लॉट करनी है, okay, linear best fit line आपको दिखाई दे रही है। तो सबसे पहले जो ये आपको डेटा दिखाई दे रही है, ये या तो जो है वो आप मैनुअली इंटर कर सकते हैं या फिर आप इसे जो है वो वन बाय वन जो है वो कॉपी करके जो है वो एक्सेल में लिख सकते हैं। तो जैसे जो है वो यहाँ में पे मैं कर लेता हूँ, यहाँ पे मैंने जो है वो कर रखा है पहले से, तो बस मैं जो है वो ये डेटा को यहाँ पे पेस्ट कर सकता हूँ। ओके, मैं जो हूँ यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ ताकि मेरा जो है वो थोड़ा आसान हो जाए काम। तो ये डेटा जो है वो मैंने कॉपी कर रखा है, अब जो है वो मैं इसे बस पेस्ट कर देता हूँ। मैंने जो है वो मैनुअली पहले लिखा है। अब इसके बाद जो है वो क्या निकालना है आप सभी को, जो है वो जी माइनस ए निकालना है। ओके, तो यहाँ पे जो है वो ए की वैल्यू आप सभी को दी गई थी। अगर आप क्वेश्चन को, प्रॉब्लम को ध्यान से पढ़ेंगे तो ए की वैल्यू आप सभी को यहाँ दिखाई दे रही है कितनी है, 7.5। ओके, यहाँ पे ए की वैल्यू जो है वो 7.5 है। तो अब जो है वो हमें निकालना है जी माइनस ए की वैल्यू। ओके, तो ए इक्वल्स टू लिख देते हैं पहले 7.5। ओके, उसके बाद जो है वो इसके नेक्स्ट लाइन में जो है वो जी माइनस ए की वैल्यू लिख देते हैं, जी माइनस ए, और इंटर में जो है उसके बाद आप सभी को जो है वो जी माइनस ए का जो है फार्मूला अप्लाई करने के लिए इक्वल टू लिख के जो है जी का जो है वो सेल जो है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। ओके, जैसे यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। उसके बाद जो है वो माइनस कर लेता हूँ। ओके, यहाँ पे जो है वो माइनस में कर देता हूँ और उसके बाद जो है वो 7.5 इंटर कर देता हूँ। ओके, और उसके बाद जो है वो यहाँ पे इंटर क्लिक करता हूँ। तो देखो आपकी जो है ये 0.15 वैल्यू आ चुकी है। अगर मैं इस पर जो है वो इंटर कर, यहाँ पे जो है वो मैं उसके बाद जो है यहाँ पे प्लस का जब साइन आए तो नीचे जो है वो सेलेक्ट करके ड्रैग कर दें तो ऑटोमेटिकली जो है वो जी माइनस ए का वैल्यू पूरे सभी के लिए आप सभी को यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद आगे की बात देखते हैं कि डिस्चार्ज क्यू और यहाँ पे जो है वो जी माइनस ए इसको जो है पूरा सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे ऊपर में आप सभी को जो है वो एक इंसर्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे इंसर्ट का ऑप्शन, उस इंसर्ट के ऑप्शन पे टैप करना है। इंसर्ट के ऑप्शन पे टैप करने के बाद यहाँ पे आप सभी को आना है और यहाँ पे स्कैटर का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप सभी को स्कैटर का ऑप्शन पे टैप करना है। स्कैटर के ऑप्शन पे जैसे ही आप टैप करोगे तो फर्स्ट वाला जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्कैटर विथ ओनली मार्कर्स, तो इस पे जो है वो आप सभी को टैप करना है। तो फाइनली जो है वो आपकी ये, ये जो है वो रफ ग्राफ आ चुकी है, लेकिन अभी जो है वो इसमें कुछ जो है वो आप सभी को चेंजेस करने हैं। वो क्या चेंजेस है वो मैं भी आपको समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पे जैसे ही जो है वो इस पर मैं जो है वो टैप करता हूँ तो ये एक्चुअली क्या है, जी माइनस ए वर्सेस डिस्चार्ज का ग्राफ है। ओके, तो इसके लिए जो है इसका नाम बदलने के लिए इस पर आपको इंटर करना होगा। ओके, और उसके बाद जो है वो लिख दें आप, okay, G minus A versus discharge. Okay, अब यहाँ पे जो है वो आप सभी को जो है उसके बाद जो है यहाँ पे पे लेआउट के ऑप्शन पे आना होगा। यहाँ पे लेआउट लेआउट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस लेआउट पे टैप करना होगा। लेआउट पे टैप करने के बाद जो है वो एक्सिस टाइटल्स जो है यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, इस पर टैप करना है और प्राइमरी हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे जो है वो टाइटल बिलो एक्सिस पे टैप करना है। मीन्स नीचे में क्या है आपका Discharge है, ओके। तो यहाँ पे जो है वो आप सभी को क्या लिख देना है, Discharge लिख देना है, ओके। तो यहाँ पे जो है वो एक्सिस टाइटल को मैं डिलीट करके जो है वो लिख देता हूँ Discharge, ओके। उसके बाद जो है वो एंटर कर दिया मैंने। फिर जो है वो आपको यहाँ पे जाना है एक्सिस टाइटल्स पे। एक्सिस टाइटल पे जाने के बाद जो है वो आप सभी को जो है वो यहाँ पे टैप करना है और यहाँ पे प्राइमरी वर्टिकल एक्सिस पे टैप करके जो है वो रोटेटेड टाइटल करना है। देखिए रोटेटेड टाइटल करेंगे आप तो वो जो है वो मीन्स 90 डिग्री परपेंडिकुलर पे आएगा। वर्टिकल टाइटल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कैसा कैसा जो है आपको दिखाई देगा। तो ये रोटेटेड टाइटल जो है वो बेटर अच्छा लगेगा देखने में, तो इसलिए जो है वो मैं इस पर टैप कर रहा हूँ, ओके। अब इस पर जो है वो आपको क्या लिखना है, इस पर जो है वो आपको लिखना है जी माइनस ए, ओके। तो यहाँ पर आप लिख दें जी माइनस ए। अब उसके बाद जो है वो इंटर कर दे, तो आपका जो है ये बात यहाँ तक जो है बात कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके बाद जो है ये जो लिखा हुआ है जी माइनस है, तो इसको आप चाहें तो डिलीट कर सकते हैं, ओके। उसके बाद जो है वो किसी भी, अब जैसे क्वेश्चन को आप ध्यान से देखें तो क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि लीनियर चाहिए, ओके। तो यहाँ पे आपको जो है वो बेस्ट फिट लीनियर का जो है वो ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे जो है वो करवा रही है, तो इसको लीनियर में करने के लिए जो है वो आप सभी को ये जो डॉट है इस पर टैप करना है और उसके बाद जो है आप जैसे ही राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है वो ऐड ट्रेड लाइन आएगा। ऐड ट्रेड लाइन पर अगर आप टैप करते हो तो यहाँ पे जो है आपको जो कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। नीचे में जो है डिस्प्ले इक्वेशन इन चार्ट और display R squared value in chart. उसके बाद जो है वो आप सभी को जो है वो क्लोज कर देना है। जैसे ही मैं क्लोज करता हूँ तो देखो आपकी वैल्यूज़ यहाँ पे निकल के आ गई है और वाई और एक्स की जो है वो वैल्यू यहाँ पे भी आ रही है। तो इसको जो है वो मैं पकड़ के जो है वो थोड़ा लेफ्ट राइट टॉप कॉर्नर पे कर देता हूँ और ये हमारी जो चार्ट है वो बन के तैयार हो चुकी है, ओके। तो ऐसे ही जो है वो आपको चार्ट बनाना है और यहाँ पे जो है वो आप चाहें तो इसका नेम जो है वो बदल सकते हैं, जैसे यहाँ पे कुछ भी अपना नेम बदल के और उसके बाद सी टी आर एस करके सेव कर सकते हैं। यहाँ पे सेव एस करके जो है वो एक्सेल वर्क का आप नाम इसको सेव कर सकते हैं। जैसे मैं इसका जो है वो सेव कर लेता हूँ G minus A versus discharge, okay, और यहाँ पे मैं इंटर कर देता हूँ। तो उसके बाद जो है ये सेव हो गई है। मैं डेस्कटॉप में आप मैं आता हूँ तो यहाँ पे जो है इसे अगर ओपन करता हूँ देखो आपकी जो है ये ग्राफ ओपन हो रही है, ओके। तो ऐसे ही जो है वो आप सभी का भी जो है वो कर सकते हो एंड आई होप कि आपको जो है ये बातें समझ में आ गई होंगी। एंड ऐसे ही जो है वो आप कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बस स्टेप्स जो मैंने बताए हैं उसे आप बारीकी से फॉलो करेंगे तो सब कुछ जो है वो क्लियर हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। So thanks for watching the video and have a good day.